मध्य प्रदेश के सबसे बड़े शहर इंदौर को मिल जल्दी एक और vande bharat express की सौगात मिलने वाली है। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि यह ट्रेन कब से चल सकती है और किस किस स्टेशन के बीच चलेगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें। चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को डिटेल में। इंदौर को अपनी पहली वन, स्लीपर vande bharat train की सौगात मिल सकती है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि यह ट्रेन इंदौर से मुंबई के बीच चलेगी। पश्चिम railway इसका प्रस्ताव पहले ही टाइम टेबल कमेटी को भेज चुका है, जिसे railway बोर्ड को भी भेज दिया गया है। इंदौर से अभी एक ही vande bharat express train चलती है, वो इंदौर से नागपुर के बीच चलती है और वो चेयर कार ट्रेन है। लोकसभा चुनाव का आज रिजल्ट आने के बाद अब नई सरकार का गठन होने के बाद इसका फैसला लिया जाएगा। railway के एक ऑफिसर ने बताया कि Indore Mumbai Vande Bharat sleeper version की ट्रेन अक्टूबर तक चलाई जा सकती है। इंदौर मुंबई के बीच यात्रियों का काफ़ी दबाव है और दोनों शहरों के बीच केवल अभी एक ही ट्रेन चलती है, उसका नाम अवंतिका एक्सप्रेस। इस ट्रेन में पहले से कंफर्म टिकट मिलना मुश्किल होता है। अधिकतर टिकट इसमें दो से तीन महीने पहले बुक हो जाती हैं। यह ट्रेन दोनों स्टेशनों के बीच 830 किलोमीटर दूरी तय करने में लगभग 12 से 13 घंटे का समय लेती है, जबकि vande bharat express इस दूरी को साढ़े नौ घंटे में पूरा करेगी। इसके अलावा दूसरी ट्रेन के रूप विकल्प के रूप में सप्ताह में दो दिन चलने वाली इंदौर मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस भी है। यह ट्रेन भी काफ़ी समय पहले बुक हो जाती है। आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।